वाई ग्रुजी का खाल सा वाई ग्रुजी की फते जी आस करदा जी सारे ठीक होगे जी चड़ दिक लादे बेच होगे जी ते अपड़े करा दे वेच सेफ होगे दे लोकडाउन दे दिन आजे चाल रहें ने ते करार में चछेसे सारे लोग होए पएएंएंगे माई तेन तरीक तक जमें कि मैं पिछले व्लॉग दे विच भी तौनौ क्या जिगा कि तेन तरीक तक लॉकडाउन है ते खैर अपना ख्याल रखना बहुत जुरूरी है क्योंकि प्यानक बमारी है ते सानु सारे नो ख्याल रखना पाएगा सोशल डिस्टेंस जड़ा हैगा जड़ी दूरी बना के रखनी लोकां तो यह बहुत ज़रूरी है क्योंकि एदे नाली इस चीज दा खात्मा हो सकता है अदरवाइस अजे तक एदा कोई द्वाई नहीं आई है कोई टीका नहीं आया कोई वैक्सिन वगरा नहीं आई है सो अपना ख्याल आप ही रखना पेना जी ओधना मौसम बहुत क्लियर हो चुका हुए है आसमान साफ है प्लूशन बिलकुल नहीं है यह कुछ चंगियां गल्ला भी हो रही है क्योंकि मनुखदे पाई होए जड़े पसारे ने प्लूशन बगारा यह सब मनुखदी दीन है तो होन आसी टाल ऐसे चुके हुए है शिस्टम देवेच कि फैक्टरियां ना चलन गड़ियां ना चलन तो जड़ी अर्थववस्था है गिये इस सारी रोक जान दी है ओ चीज हों साधी लोड बन चुकी होई है हर चीज साधी लोड बन चुकी होई यासी ओधन उतो बगएर रही नहीं सकते हो ते खैर एक प्रमात्मा ने ऐसा होन रीसेट केलो भी मार देता है कि अपने करांदे विच रहो प्लूशन कटा हो ताँ जो एक प्लैनेट बच सके पानी साफ हो सके हवा साफ हो सके सारा तरो ताजा हो सके महूल ताँ जो ओन वाला समा थोड़ा जा मनुखली सुखैला हो सके बमारी दा इलाज आजनी ता कल आई जाएगा पर कुछ ना कुछ ए अभी जड़ी बमारीया होर वाद रही याँ सी क्रोणा वाईरस नो अगर छाट भी दे है पामारीया जड़ीया होर वाद रहीया सी गिया ओ दे ते उन्हाँ तोड़ा ज़ा कंट्रोल होना शुरू हो ग पई है पेड़ पत्ते पौदे सुख नाल साल है रहे हनका उननुकारवन डायक सायड जडी जारी है ओ उदे कारण जड़े पेड़ पौदे है ओ हरे अली है जडी ओ बड़ी वधी हुई है सो परमात्मा जो करदा ओदे बचे कुछ ना कुछ चंगा होंदा है आप पर हारे कर और पर भौ रंगी जो तिस पाव नान का साई गल्चंग है आज जड़िया तुसी ने एपिछली रियाज दियाओ वीडियो दुसी देखिया है कुछ प्रैक्टिस दियाओ वीडियो देखियां कुछ मेरी जो मैं शैफ बने हुए होया आज तुसी ओभी देख चुक्त है ते पिछलियां दो वीडियोज एक मैं जड़ा कड़ा बनाया सी गा उन्नों भी बहुत उसी प्यार देता एक मैं शक्र दा प्रोठा बनाया सी क्योंकि उनकार बैठ है या कोछ ना कोछ हाथ पैर मार दे रही दा कुछ ना कोछ जित्वों एजुकेशन मिल दी है कुछ समझ मि आज एक नवी चीज मना नेया ओ बना नेया जी आज वेसन दी बर्फी ते बड़ी स्वाद हुं दी है जो तो तुसी बना के खाओ के बहुत इजी है ज्यादा समान में नहीं लगदा मैं एदन या रेसिपीज वगएरा बना ना जड़ियां साथे का अर्देविट समान और करेड़ी प्या होया तो कोशिश करता हो ना कि समान भी काट लगए चीज भी ओ होवे जड़ी स्वाद भी होवे ते असी सारे खोशों के खावी सकी है तो आओ जी मैं आज तौनू विखाना कितना बनाई जान दी है वेसन दी बर्फी बहुत स्वाद हों दी है जो उसी खा आपा कर रहने है एदा दियां दो कोलियां वेसन दियां ते उस तो आपानू अद्धा चाहिदा क्यों एक कोली ते एक कोली आपानू खंड दो कोलीयां वेसन एक कोली क्यों ते एक कोली खंड दी सब्सक्राइब करते हैं तो यह जादा ने जालेगा क्योंकि आप वेशन दी बना रहे हैं बर्फी अब जादा हो गया तो फिर पतली बर्फी बन दी है अपा मीडियम लो ते रखांगे फ्लेम नू फ्लेम जादा नहीं रखनी हो नू लो मीडियम ते वेची रखनी है तो अब आपा पामागे जी थोड़ा थोड़ा करके क्यों तो अब अब विया थी अपना के वो अल्मोस्ट बराबर या जी अब में ऑने नू सारे नू हिला दे जाना आप माँ नाले नू साफ कर दे जाओ बांडे नू ए ओली होली जिद्धा जिद्धा वेसन पूंड़ना शुरू हो जेगा ते क्यों वेसन शड़ना शुरू हो जेगा ते ए सारा पतला बुझेगा जी ताद तक तुसी इनू चलाई जना उबास हिलांदे जलो जिधा जिद्धा जिदा वेचे बेचे जाम जाना इन उ तोड़ने जाओ लो फ्लेम ते रखना जी आनू काली करनी ने प्रवाइब लौफ लेम दे बास आपने प्यार ना लगे रहना है अलका हलका नरम पेना शुरू हो गया जी अगे काफी साकत हो गया ही गा ही थोड़ा थोड़ा नरम पेना शुरू हो गया दरने रहना शुरू होया है होज ब skincare शबसन यूष्ञा सेधक, युदह भ气 रहनका है नहीं है जाए तो आए ग्रूव वाए ग्रूव वाए ग्रूव वाए ग्रूव आ देखो जी आपके ओ छगणा शुरू हो गया है कि अपनी मंजल दे बहुत करीब पहुंच चुके हुए हैं देखो आके ओपर ओपर थोड़ा लिश्का मारनी शुरू कर दिती हुए है उड़ा पाई नू और लामांगे जोड़ा एक दो मेंट और लामांगे सब्सक्राइब देखो सारा के ओपर आगया हुए है यह पतला एस्टम बिलकुल जी में लेमी जी बनगी हुई है ते यह क्यों ने अपने आपनू छड़ देता हुए है वेशन ते यह दोनों अलग अलग हो चुके हुए है तो इस तरह दा एक मिक्शर मेंधना चाहिए दा सब्सक्राइब जी तो आपा होन कर देयां के ग्यांस नू बंद इनू आपा थोड़ा जया ठंडा होनू छाड़ देना एसे तरह ही छाड़ दियो ते होन आपा चल देयां जी चीनी वाल नू खांट वाल नू जड़ा आपा बनाऊना चाश नी सोजी एक कप खांट ते एतनो अद्धा पाणी पाणी आपा ज्यादा नी पाणा बस इनकी पाणा पाणी ते आपा पाणी नू चाशनी नू अपा इनक त्यार कर ले ना वही एक तार जिनिक मोटाई हो जया बेंदी तो बाला आण देना आपा होने नू तो गोड़ जिनना जादा हुए उनना ही चैंगा है टैलेंड जिनने होन परमात्मा ना दो दमाग देता है ते चाव होना चाहिए नाले असी तो हैवी सेखां असी सिख्यार थी है ते आप आप सेख दे रहना स्टूडेंट है ते जो तो आनो कितो हम इस शिखन नो मेले सि विए नहीं है कि एदे बेचे कोई असी छोटे हो जाने है यासी कोई दो चार चीजा बनाओनिया सिख के चंगी गाला तो अनु आन्या चाहिए निया किते कामी आ जाना निया किते बनानी पह जान दी है फुलका दाल रोटी चावल तो अनु जरूर ओने चाहिए बनाने मैं स्बस्के साध्य बनाड़ना भी सेख यहां। सिख रहे है और बनाग्र नाल दें डिखाए जा रहे है और ल गई है बदेखे साधीर साणी त्यार हो गोई है आं एक तार्ग जी बनने चुरूर हो गई है यह धा मतलione समक्रार अनु इनिक गाड़ी चाहिए दिया है उनवी देड़ तक काप अनू करदें आगे तो ड़ी जड़ी बाउट पार फाड़ा गरम सी हुन नौर्मल हो चुका हुए हुआ अनू करदें आगम आखोगा है ग्रू आख ग्रू है ग्रू है ुआ ग्रू सचे प्राशा साड़ा गयास बांदा जी इन्हुना पाँ अच्छी तरह मिक्स कार दियांगे जी देखो जी एसा डा जड़ा वेसन है वो हलका फोलना शुरू हो गया है ते सानु बिलकुल इस तरह दाई टेक्स्चर चाहिद है साड़ी जड़ी चाशनी है वो अच्छी तरह मिक्स कोल गी हुई है एनु थोड़ा ज़ा दोकमेंट इस तरह हिलादवांगे ता जो अच्छी तरह चाशनी विच खोल जावे चंगी तरह मिक्स होनी जाहिए वेज देखो साड़ा पीस्ट जड़ा बर्फी अलाव बेलकुल त्यार हो गया होया जी बहुत सोना मारा है दी किर्पान आल ते इनु हुन आपा पादयांगे जी एक पांडे देवेज चे तो एक पांड़ा डाले अलो जो एक जी एस तरह दा मेर कोई ही प्यासेगा ते ओदे वेच हलका आजा क्यों आपा अचारे पासे लादना एनु ग्रीज कर देना जी पांडे नु ता जो साड़ी बर्फी चे पकना जावे बंडे नाल चलो जी होना सी पांड लग गया जी माराई दी किर्पान आल वाई ग्रू बहुत होना जी सारा पूरा आगया जी कर्ची भी साफ कर लो अपनी बास एनु फटा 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 फटना एनु एस तरह बराबर कर दिए ता जो साड़ी बर्फी दी शेप आजावे सफाई आजावे सोरी देखनों तो सोनी लग रही है बाकी हुन देखो जगे की बन दा ये दे उत्ते हुन सी पादे आगे जी हलके जे बदाम थोड़ा या गार्णिश कार दी है देखनों होड़ सोना लगेगा ब्रीक ब्रीक कट्या होया बदाम तुसी यह दे ते पिस्ता भी पास सकते हो और भी को ड्राइफ रूट हैगा ते पास सकते हो मिलको बदाम पाई सेगे तो मैं बदाम पादे ते यह दो हलका हलका जा उपरो प्रास कार देओ जी ता जो साड़े बदाम बार ना डगे पैन जी यह दो अजी राख देंगे पके थले ता जो ठंडा हो जेवे ते इस तो बाद फिर असी इन्हों कट के देखांगे कि साड़ी बर्फी कितना दीया जी वैसे में 10-15 मिंट कहे सिगे पर टाइम लाग गया थोड़ा जादा इन्हों ठंडे हों देया कूकि तो टाइम लाग जिके हनों सखेंग Same Λेट सारा प्रॉसेस देया कर देयाए पके थले तरली राख के आदिखो जी呼न साड़ा ये तियार हो चुका देखो किन्हा सुनना इनेखल कि जी मैंनों हिरानि हूं दिय है कि मैं डव। ये शय बलंग्या है लोग जी होना पाइनों कटांगे बड़े प्यार नाल ते बड़ा संभाल के पहला इंदी साइडा लाली यह जी ताहां जो एक ते चिपके आना रहे जावे बड़ा संभाल के कटना बेना क्योंकि ज्यादा सोक जावे ना ते फिर कई वारी टोट जानदा इसलिए आपा बेलकोल नहीं सुकन दिता आपा होली होली को एदे वेचे काट होन पाने जरू करांगे चलो जी कटन दे मेंचे थोड़ी जी जाड़ी कला कारी काट रहेंगी पर बनी इन्नी जबर दासता ना तो नूमें दासने साग्रा आव एक हो तुसी मैं अपने बोलो प्रैप्रेशन किती है काट कोट के सजाई है जी बाकी तुसी पसांद करें तो उन्हों में दिखा दे ना उतना आद एक मिर को पीस पया होया किड़े अराम नाले एहे एंड पूरी बर्फी जैसरा होंदी है नरम ते होनी मी नरम चाहिए दी है कई बरी की होंदा ऐसी सक्त बना लेने या तो खानी मी उक्षी हो जान दी है ते एह बहुत नरम है मैं तनो खाके बिजिखा दना है दखाओ जी आए पूरी बर्फी है है एनु आपा देखो काट समगरी दे बनाया है सिरफ वेशन लेया खांड लेही है क्यों लेया है ते जे तो अड़को बदाम बगरा या पिस्ता बगरा होन ता ठीक है नेदा तो उसी प्लेन बनाओ बहुत स्वास बन दी है जैस अची बहुत स्वास बन दी है जिदा दा तो अनु मैं प्रसाइस दासे है उसे प्रसाइस नाल तुसी बना के देखियो बड़ी नरम बनी हुई है आजे मैं थोड़ी देर फ्रेज बिच रखांगा या उस तरह पक्खे थले रख देंगा ता जो यह थोड़ी हाड हो जावे ज़्यादा हाड हो जा ते अची बरता हांगे जी प्यार नल देखो जी अच्छी तरह हो नो सोक चुका होया जी एक पीस तो अनु मैं देखा रहे हैं यह बिल्कुल एस तरह हो जोक चुका होया है कटन तो बाद मैं थोड़ी देर फिर एनू केंटा कोर एनू रखता सी ठंडा हो ली स्विश बिल सो एस तरह दी होनी जाए दी बर्फी जेड़ी हलका जा तोड़ो ते एदा टोट भी जावे ते इंदे ची देखो आपकोई रांग नहीं यूज किता है कई लोग ना अपनी वीडियो देवेच रांग भी यूज कर देया पर मैं रांग नहीं यूज किता है ओरीजनल कलर ह होना चाहिए जी जे तो अनूँ वीडियो पसांद आई ता जरूर इनू लाइक करो काफी मेनत वाला कम किता है एक लाइक तो बंदा ते जिनना ने सब्सक्राइब नहीं किता है इस चैनल नूँ जरूर कर लें बहुत बहुत आन्वादा तोड़ा जल्दी नमी वीडियो के हाजर होना जी वाइक गुर्जी का खाल साथ वाइक जी की फतेव